नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP SMART CLASSES में। दोस्तों, लेखपाल भर्ती के ग्रामीण परिवेश की क्लास मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आपकी करवाता हूँ। प्रैक्टिस सेट यहाँ पे मैं करवाता हूँ और इस प्रैक्टिस सेट को आज हम लाइव करवा रहे हैं। आप हमारे साथ साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाइए उत्तर और देखिए आपके कितने उत्तर सही होते हैं। आप डेली वीडियो हमारे ग्रामीण परिवेश का अगर देखते रहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से तो आपका चयन समझ लीजिए पक्का है, क्योंकि ग्रामीण परिवेश में हम कुछ भी नहीं सो, सो, छोड़ रहे हैं, सब कुछ इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम के लिए वो सब कुछ करवा रहे हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो ये है कि सखी योजना उत्तर प्रदेश का संबंध किससे है। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कौन सा ऑप्शन सही है। जिन लोगों ने ए ऑप्शन कमेंट किया है उनका उत्तर बिल्कुल सही है। महिलाओं की आर्थिक उन्नति से संबंधित है उत्तर प्रदेश की सखी योजना। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? सबसे लंबी नहर बताइए दोस्तों। ये चार तीन नहरें दी गई, बहुत ही इंपॉर्टेंट नहर है उत्तर प्रदेश की, और चौथा ऑप्शन दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर जो लोग ए बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं, उत्तर प्रदेश की कृषि भूमि पर उपलब्ध सिंचाई का प्रतिशत कितना है? जो टोटल कृषि की भूमि है, मान लीजिए इतनी कृषि की भूमि है, अगर इतने प्रतिशत पे सिंचाई उपलब्ध है तो ये कितना प्रतिशत हो रहा है टोटल का, यानी कि कुल भूमि जितनी सिंचाई की है उसके कितने प्रतिशत भाग पर सिंचाई उपलब्ध है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों 72.21, ऑप्शन डी सही है, यानी कि 72.21% भाग पर ही केवल सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है, बाकी कृषि योग्य भूमि पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं है। वहाँ पर कृषि जो होती है वो वर्षा पर ही डिपेंडेंट है। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं, राष्ट्रीय तिलहन विकास योजना को प्रारंभ किया गया, कब किया गया, किस सन में किया गया, आप लोगों को बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा 1985-86 में राष्ट्रीय तिलहन विकास योजना को शुरुआत की गई इस योजना की। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं दोस्तों, इस प्रश्न में पूछा गया है कुल खाद्यान्न उत्पादन में भारत के तीन शीर्ष राज्य, मतलब कि टोटल जो प्रोडक्शन होता है खाद्यान्न का भारत में, उसमें तीन राज्य कौन-कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब हैं, या फिर बाकी अन्य ऑप्शन इस तरह से यहाँ पे दिया गया है। तो इसका जो सही उत्तर है उसमें है उत्तर प्रदेश, पंजाब और मध्य प्रदेश। ये तीन राज्य जो हैं इनमें खाद्यान्न उत्पादन जो है सबसे अधिक होता है, ये शीर्ष पर हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, मिट्टी के मुख्य पोषक तत्व कौन-कौन से हैं? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? मिट्टी के मुख्य पोषक तत्व जो होते हैं वो देखिए नाइट्रोजन भी होता है, फास्फोरस भी होता है, पोटास भी होता है। यानी कि सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी कि ए बी सी तीनों सही है इसमें।
अगले प्रश्न पे आते हैं, जिंक की कमी से पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है? जिंक अगर पौधों में नहीं रहेगा तो क्या प्रभाव पड़ेगा? ये चार बहुत ही अच्छे ऑप्शन आपके सामने हैं, इसका सही उत्तर बताइए। इसका सही उत्तर दोस्तों ये है कि पत्तियों पर सफ़ेद व भूरी रंग की धारियां पड़ जाएंगी। आपने देखा होगा बहुत सारे पौधों में जो उनकी पत्तियां होती हैं उस पर सफ़ेद या भूरी रंग की धारियां पड़ी होती हैं। ऐसा क्यों होता है? जिंक की कमी के कारण होता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, उत्तर प्रदेश भूलेख प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर है? भूलेख प्रशिक्षण संस्थान, ये आप लोग लेखपाल का एग्जाम दे रहे हैं, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपको मालूम होना चाहिए ये कहाँ पे है। तो सही उत्तर इसका है हरदोई। दोस्तों हम अगले प्रश्न पे आ चुके हैं। इसमें भूमि के हक, सीमांकन एवं बंटवारे से संबंधित वाद कौन सा अधिकारी देखता है? तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लेखपाल भर्ती के लिए कि भूमि पर किसका हक होगा, कहाँ से कहाँ तक की भूमि किसकी होगी, दो लोगों के बीच में बंटवारा कैसे होगा, इन सबसे जो वाद होते हैं वो कौन सा अधिकारी देखेगा? राजस्व निरीक्षक, लेखपाल, उप जिलाधिकारी या तहसीलदार? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? उप जिला अधिकारी। उप जिला अधिकारी इसको देखता है। उप जिला अधिकारी जो होता है, जो हमारी तहसील होती है वहाँ पर इसमें कोई भी जो वाद हो, विवाद होता है उसका मजिस्ट्रेट होता है और इसकी उप जिलाधिकारी की अदालत में ऐसे फैसले जाते हैं। दो भाइयों के खेत का झगड़ा है और वो एक दूसरे के ऊपर अगर कोर्ट केस करते हैं या दो पड़ोसियों की कोई ज़मीन का झगड़ा है तो उप जिलाधिकारी की अदालत में यह मैटर जाता है, वहीं से इसके ऊपर डिसीजन होता है। राजा टोडरमल भूलेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान कहाँ पर स्थित है? भूलेख एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर स्थित है? अभी यह प्रश्न था, देखिए घुमा के यह प्रश्न पूछा जाएगा तो उत्तर तो हरदोई ही होगा। पहले पूछा गया था कि भूलेख एवं प्रशिक्षण सर्वेक्षण संस्थान कहाँ पे है, तो हरदोई में है। अब ये जो संस्थान है उसका पूरा नाम है राजा टोडरमल, तो ये यहाँ पे हरदोई में है। राजा टोडरमल क्यों बोला जाता है कि टोडरमल ने जो है कृषि की, कृषि के क्षेत्र में, भूमि के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया था, इसलिए इस भूलेख प्रशिक्षण संरक्षण संस्थान का नाम राजा टोडरमल रखा गया है। कृषि दुर्घटना बीमा योजना का प्रारंभ कब हुआ? सही ऑप्शन बताइए आप लोग, क्या होगा सही ऑप्शन? ऑप्शन डी, 5 अक्टूबर 2004।
दुर्घटना बीमा प्रीमियम का भुगतान कौन सी कंपनी करती है? दुर्घटना बीमा प्रीमियम का भुगतान कौन सी कंपनी करती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा the Oriental Insurance Company Limited. दोस्तों ये नया प्रश्न आ गया हमारे सामने, चकबंदी विभाग का प्रमुख कार्य क्या है? चकबंदी का विभाग का काम है कि चक बांधना। टुकड़ों में खेत हैं किसी के पास, ये दो खेत तीन खेत इसके अलग अलग जगहों पर दिया गया है, तो इन तीनों खेतों को लेके एक ये बड़ा सा खेत उस किसान को दे देना, यानी कि एक चक कर देना, उसी को चकबंदी बोलते हैं। तो सही उत्तर आप लोग समझ ही गए होंगे, खातेदारों की बिखरी जोतों को एकत्रित करना। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का प्रारंभ कब से हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके सामने है, सही उत्तर आप लोग बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन, बी ऑप्शन करेक्ट है। सन उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ हुई चकबंदी योजना का प्रारंभ किस जिले से हुआ? देखिए चकबंदी योजना उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ हुई, लेकिन वो किस जिले से हुई? उत्तर प्रदेश में किस जिले से हुई? सही उत्तर बताइए। कानपुर नगर, हरदोई नगर, पीलीभीत नगर, मुजफ्फरनगर। तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर दोस्तों इसका हो जाएगा मुजफ्फरनगर, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की, चकबंदी योजना पूरे प्रदेश में कब से लागू हुई? देखिए यहाँ पे मुजफ्फरनगर में सन चौवन में शुरू हो गई थी, ठीक है। अब पूरे प्रदेश में कब लागू हुई चकबंदी योजना? तो पूरा प्रदेश जब उन्होंने कवर कर लिया चकबंदी योजना के लिए, तो वो उस समय जो सन था वो था उन्नीस सौ अट्ठावन। उन्नीस सौ अट्ठावन से चकबंदी योजना पूरे शहर में, पूरे प्रदेश में लागू हो गई। तो दोस्तों ये था आज का मॉक टेस्ट। आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोगों ने कितने प्रश्न सही किए, और इस तरह के और भी बारह मॉक टेस्ट हैं जिसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। और ये तो हो गया कि ग्रामीण परिवेश की प्लेलिस्ट, एक और प्लेलिस्ट आपको मिलेगी जो नीतू मैम पढ़ाती हैं जीएस के क्वेश्चन, जीके के क्वेश्चन, तो वहाँ से आप उसको भी देख सकते हैं। और लेखपाल की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से करवाई जा रही है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट मॉक टेस्ट में। धन्यवाद।